हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हां, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉक्टर दरबेश आप सबका स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप लोग सारे सेहतमंद रहोगे और नेचुरल तरीके से ज़िंदगी जीने को कोशिश करते रहोगे। जो भी हमें प्यार करते हो, जो भी हमारी वीडियो को देखते हो, शेयर करते हो, उन सब का मैं तहे दिल से दोस्तों शुक्रिया अदा करता हूं। साथ साथ कोशिश करूंगा अच्छे क्वालिटी वीडियो आप तक पहुंचे। आपका हेल्थ आपके हाथ में है दोस्तों। जब तक हम हाथ को नहीं पहचानेंगे, अपने किचन को दोस्तों नहीं पहचानेंगे, तब तक हम अपनी सेहत को दोस्तों नहीं बचा पाएंगे। हमें दवाई खाना पड़ेगा और बार बार अस्पताल जाना पड़ेगा। कई लोग दोस्तों मुझे पूछते हैं कि बहुत सारा अच्छा खाना खाने के बाद भी उनका हड्डी कमज़ोर रहता है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस, लंबर स्पॉन्डिलोसिस वगैरह से वो पीड़ित हैं, back pain वगैरह हमेशा लगा रहता है, घुटने में दर्द, एंकल में पेन, बॉडी में पेन, ये चलता रहता है। उनके लिए मैं एक सलाह दूंगा कि आप जो भी खाना खाओ मगर बाहर धूप में एक दो घंटा जरूर घूमो, क्योंकि आपके शरीर के अंदर अगर विटामिन डी थ्री की कमी रहेगी तो आपके अंदर कभी भी calcium सही ढंग से बन नहीं पाएगा, ना ही आपका हड्डी मजबूत होगा। अगर आपको अच्छा calcium बनानी है और उसको फिर हड्डी में कन्वर्ट करनी है, मजबूती देनी है, तो आपको विटामिन डी थ्री की जरूरत है। दूसरी बात है, नेचुरल तरीके से अगर आपको calcium शरीर का जो जरूरत है उसको अगर पूरा करना है दोस्तों, आज का टिप्स आपके लिए बहुत लाभकारी है। एक तो होता है कि आप दूध जरूर लें, दूध के साथ आपको जो पाउडर बता रहा हूं उसका इस्तेमाल करें, एक चम्मच सुबह एक बारी, शाम एक बारी। मैं दोस्तों लिया हूं, इसमें कई सारा चीज है, अलसी है, खीरे की बीज है, पंपकिन सीड्स है यानी कद्दू की बीज है, उसके साथ साथ वाटरमेलन की भी सीड्स है। खास करके जो अलसी है दोस्तों, कहते हैं हड्डी की जान होती है, अलसी हड्डी की जान होती है। अलसी का प्रयोग भी दोस्तों करिएगा। ये सारा मिला के दोस्तों एक बार रोस्ट कर लें अच्छे से। रोस्ट करने के बाद एक तो आपको मार्केट में भी रोस्टेड मिल जाएगी, अगर घर में भी आप करते हो तो घर में अलग-अलग करके इसको रोस्ट करिएगा। फिर जो चीज़ का छिलका निकल सकता है उसको छिलका उतार के अच्छे से ग्राइंडिंग कर लें, इसका पाउडर बना लें। कपड़ा छान करना है तो कपड़ा छान कर सकते हो, अगर कोई आप किसी और तरीके से इसको छानना चाहते हो छान के कांच के बॉटल में यानी कांच के शीशे में इसको एयर टाइट जो हो उसमें रख लीजिए, एक बॉटल अच्छे से। एक चम्मच बस आपको मिलानी है दूध के साथ और आपको दोस्तों पीनी है। दूसरा जो दोस्तों तरीका है, इसमें एक दो चीज अगर और ऐड करना चाहते हो आप, बादाम को भी थोड़ा सा रोस्ट करके उसका छिलका निकाल के इसके साथ मिला के पाउडर तैयार कर सकते हो, तो और भी दोस्तों लाभकारी हो जाएगा। इस तरीके से आप अपने calcium की भरपाई कर सकते हो। और अगर ऐसे रोस्टेड भी खाना चाहते हो, एक एक चम्मच सुबह शाम आप ले सकते हो, खाना खा के भी चबा के अगर आप ले लेते हो तो आपका नेचुरल तरीके से दोस्तों calcium ki kami पूरी हो जाएगी, जिससे आप ऑस्टियोआर्थराइटिस, गाउट की समस्या, सर्वाइकल या लंबर स्पॉन्डिलोसिस, या आपके घुटने में कटकट की आवाज़ होना या एंकल में पेन होना, पैदल अगर आप चलते हो तो आपको नीचे तलवे में दर्द होती है, ये सब समस्या दोस्तों ठीक होगा। दूसरी बात है, आपको आर्टिफिशियली दवाई दोस्तों खाना नहीं पड़ेगा। ऐसे हजारों टिप्स दोस्तों मैं अपनी किताब my health in my hand में दे रखा हूँ। हिंदी अंग्रेजी दोनों लैंग्वेज में है। इसको online Amazon से मंगाएं और इसका इस्तेमाल करें। बहुत ज़्यादा समस्या होती है, सर्जरी के लिए डॉक्टर कहते हैं, तभी आप नोएडा आएँ, यहाँ पे अपना इलाज कराएं, ट्रेंड होइए, अपने घर बैठ के भी आपका होम ट्रीटमेंट का प्लानिंग भी हो सकता है। आप ऐसा करके सर्जरी से दोस्तों बच सकते हो। खुद अपने के लिए जागरूक होइए, हम आपके साथ टेक्निकलिटी देने के लिए खड़े हैं और अपने सेहत का पूरा ध्यान रखें। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।